नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr. Vinod Raina है। आज हम बात करेंगे Post-Exposure Prophylaxis के बारे में। दोस्तों, अगर आप किसी कारणवश कभी मसाज पार्लर में गए और वहां पर सेक्स करते वक्त आपका कॉन्डम ब्रेक हो गया, या किसी आप सेक्स वर्कर के पास गए, उसके साथ सेक्स करते वक्त आपका कॉन्डम ब्रेक हो गया, या आपने कॉन्डम नहीं लगाया था, या आप एक हेल्थ वर्कर है, चाहे डॉक्टर है, चाहे नर्स है, चाहे कोई वार्ड बॉय है, गलती से आपको कोई प्रिक लग गया, कोई उंगली लग गई, कोई नीडल खुली हुई थी और वो नीडल चुभ गई आपको, या आप रास्ते पे चल रहे थे पार्क में, वो पार्क में चलते चलते आपको कोई सिरिंज चुभ गई। क्योंकि आजकल क्या है कि जब भी आप रास्ते में जाते हैं तो ये ड्रग एडिक्ट्स क्या करते हैं, ये इंजेक्शंस लगाते हैं और फिर ये सुइयां फेंक देते हैं। अगर वो सुई आपको चुभ सकती है तो उसमें आपको HIV हो सकती है। उसको बचाने के लिए आप क्या करेंगे? अगर आप हमारे पास विद इन 72 आवर्स आएंगे, हम आपको एक दवाई स्टार्ट करेंगे जिसको कहते हैं Post-Exposure Prophylaxis, PEP। PEP एक ऐसी दवाई है, ये एक ऐसा सिस्टम ऑफ ड्रग्स है, जो ही आप इसको ले लेंगे, अगर आप इसको विद इन 72 आवर्स लेते हैं तो आपको HIV नहीं होगी। दोस्तों, अब PEP के बहुत सारे किस्म हैं। पहले 2 ड्रग रिजीम था, अब फिर 3 ड्रग चल रहा है, पहले 4 ड्रग भी चलता था, आजकल भी चलता है, फिर 5 ड्रग थेरेपी भी हम दे सकते हैं। दोस्तों, 3 ड्रग थेरेपी जो है वो प्राइमरी ड्रग थेरेपी है, वो थोड़ी सी वीक है, और जो 4 ड्रग थेरेपी है वो ज्यादा बढ़िया है। क्यों? क्योंकि 3 ड्रग थेरेपी है वो प्राइमरी HIV को तो रोकेगी, सेकेंडरी अगर इंफेक्शन है उसमें नहीं रोकेगा। मान के चलो अगर किसी पेशेंट को HIV रेजिस्टेंट वायरस है, स्ट्रेन है, तो उसमें प्राइमरी ड्रग काम नहीं करेगा, या अगर मल्टी स्ट्रेन है तब भी काम नहीं करेगा, या अगर viral लोड ज्यादा है तब भी काम नहीं करेगा। तो प्राइमरी ड्रग को हमको ज्यादा महत्व नहीं देना चाहिए, लेकिन अगर बाई चांस कुछ अवेलेबल नहीं है तो आप, आप उसको ले सकते हैं। यूजुअली 4 ड्रग्स ही बढ़िया रहती है। 4 ड्रग्स क्या करते हैं, उसमें 2 प्राइमरी ड्रग्स होती है और 2 सेकेंडरी ड्रग्स होती है। तो उससे क्या है कि अगर कोई रेजिस्टेंट वाला स्ट्रेन है उसको भी वो ड्रग खत्म करेगा, नॉन रेजिस्टेंट को भी खत्म करेगा, अगर viral लोड ज्यादा है उसको भी खत्म करेगा। तो दोस्तों ध्यान रखें कि आप PEP स्टार्ट करने से पहले कि कौन सी दवाएं ले रहे हैं, किस डॉक्टर के पास जा रहे हैं, क्या उस डॉक्टर के पास नॉलेज है कि नहीं है, क्या वो HIV स्पेशलिस्ट है कि नहीं है। क्योंकि अगर आप PEP खाली अकेले लेते हैं तो वो आपको पॉसिबल साइड इफेक्ट्स कर सकता है। आपके बॉडी में बहुत सारे साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, आपको लिवर में प्रॉब्लम हो सकती है, आपको किडनीज में प्रॉब्लम हो सकता है, आपको ब्रेन में दिक्कत हो सकती है। तो PEP के साथ में कुछ दवाएं हमको और लेनी पड़ती है, हमको वैसोडायलेटर्स लेने पड़ते हैं, हमको सी डी फोर काउंट को बढ़ाने के लिए कुछ दवाएं लेनी पड़ती हैं, हमको एनर्जी बढ़ाने के लिए दवाएं लेनी पड़ती है जो मेटाबॉलिक सिस्टम को अपग्रेड करेगा। तो दोस्तों ध्यान रखें, जब भी आप बाई चांस अगर ऐसी सिचुएशन में फंसते हैं जहां पर आपको PEP लेना है, तो उस वक्त आप एक अच्छे डॉक्टर को चुनें, एक बढ़िया डॉक्टर को चुनें जो आपको बढ़िया दवा दे। क्योंकि दोस्तों बाई चांस अगर हमने किसी कारणवश कोई भी कंप्रोमाइज किया तो दोस्तों ये आपका लॉस होगा। आपको बाई चांस अगर HIV का इन्फेक्शन होता है तो फिर आपको जिंदगी भर दवाई खानी पड़ेगी, फिर आप डिपेंडेंट रहेंगे डॉक्टरों के ऊपर। तो इससे बेटर है कि अगर आप बिल्कुल अपने आप को HIV से बचाना चाहते हैं तो चयन करें ऐसे क्लिनिक को, ऐसे डॉक्टर को जिसको HIV की नॉलेज हो। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको बहुत फायदा होगा। और दूसरी चीज, बहुत सारे डॉक्टर्स आजकल ऑनलाइन प्रिस्क्रिप्शंस देते हैं। दोस्तों ऑनलाइन प्रिस्क्रिप्शन फॉर PEP ये रिकमेंड नहीं है, इलीगल है, क्योंकि online prescription for HIV drugs is prohibited. क्योंकि कोई भी HIV ड्रग जब हम स्टार्ट करते हैं तो हमको कंसेंट लेना पड़ता है पेशेंट से, और कंसेंट का मतलब है कि पेशेंट आपके सामने होना चाहिए। तो दोस्तों सतर्क रहें, ऐसे बहुत सारे डॉक्टर्स हैं जो आपको ऑनलाइन दवाइयां देते हैं, ऐसे बहुत सारे डॉक्टर्स हैं जो आपको वर्गलाते हैं वो वेबसाइट से, तो उससे थोड़ा सतर्क रहें, क्योंकि देखिए ये आपके सेहत का सवाल है। अगर कोई भी पॉसिबल साइड इफेक्ट होता है, अगर आप कोई दवा खाते हैं तो आपको दिक्कत हो सकती है। तो इसलिए सबसे पहले ये जरूरी चयन करना है कि किस डॉक्टर के पास जाना, उसके पास कौन सी डिग्री है, कितनी नॉलेज है, उसके बाद ही आप डिसाइड करें कि आपको कौन सी दवा लेनी है। बहुत हमारे दोस्त क्या करते हैं, वो ऑनलाइन पढ़ते हैं और ऑनलाइन सर्च करते हैं दवाएं के बारे में, फिर उनको लेते हैं, गलत है। आप डिसाइड नहीं कर सकते, क्योंकि दवाई स्टार्ट करने से पहले हमको वेट देखना पड़ता है, बीएमआई देखना पड़ता है, आपकी हिस्ट्री लेनी पड़ती है कि आपको कौन सी PEP चाहिए। PEP में बहुत सारे किस्म है, कोई लाइटर PEP है, कोई हैवी PEP है, वेट के हिसाब से दवाइयां चलती, तो इसलिए ऐसा काम ना करें। दोस्तों, अगर कोई भी सवाल आपको है PEP के रिलेटेड या HIV के रिलेटेड, आप मेहरबानी करके नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। मैं कोशिश करूंगा आपको जवाब देने की। मैं ये आपसे वादा करता हूं, अगर आप मेरे को किसी और बीमारी के बारे में पूछेंगे जो बीमारी मेरे दायरे में आती है, तो मैं उसके बारे में आपको ज़रूर इंफॉर्मेशन दूंगा। ये वीडियो खाली पेशेंट इंफॉर्मेशन के लिए है और इसको खाली पेशेंट इंफॉर्मेशन के लिए ही प्लीज यूज किया जाए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।